खरगोन में 31 अगस्त को शास्की देवी अहिल्या बालक उच्छतर मादमिक विद्याले के खेल मैदान में जन्जाती कारे विभाग द्वारा आयोजी दो दीवसिये विभागिये राजिस्थरिये थ्रोबोल प्रितोगिता का शनिवार को समापन हुआ शनिवार को हुए फाइनल मुकाबले में सीनियर जूनियर वह मिनी तीनों वरगों में बालकों में मध्य शेतर वह बालिकाओं में पस्चमी शेतर विजेता रहा विभागे राजिस्थरिये थ्रोबोल प्रितोगिता के समापन अवसर पर बालक बालिकाओं को शुब कामनाई देते हुए शेतरी विधायक शिरी रवी जोशी ने कहा कि आपको अपनी प्रतिभा छुपाने की आवशकता नहीं है यह मैदान आप लोगों की प्रतिभा निखारने का आवसर देता है यहां आप लोगों को प्रतिभा दिखाना है और अपने जीले वह परदेश का नाम कामनाई दी मुख के अतितियों दुवारा विजेता टीम को पुरिस्कृत करते हुए ट्रोफी वो परमानपत्र वितरित किये गए प्रेमी लोग हो वो भी इस ग्राउन पर पोचे और ग्राउन खचा खच भरा हो एसी आशा और विश्वास हो इसको हम केवल खाना पुट्टी और आदिम जन्ति जाती कल्यान विभाग तक सिमीत न रखें पूरा शेहर इस ग्राउन पर उंगड़े और बच्चों की प्रतिभा निखरे बच्चे उसमें आगे बढ़े बच्चों को आगे बढ़ने के लिए चाय वो मंड़ा का हो ढिंडोरी का अनुपपूर का हो इटार्शी का खंडवा का खरगोन का धार बढ़वानी जाबवा का कईका भी बच्चा है अगर उसमें प्रतिभा है तो निश्चीती आदरी कमलनाची के सरकार उस बच्चे को राश्ची इस्तर तक ले जाने में जो मदद होगी वो करेगी आप अपनी प्रतिभा छुपाने की जर्वत नहीं प्रतिभा निखारने का यह जो ग्राउन होता है प्रतिभा को निखारने का उसर देता है आप प्रतिभा यह निखरेगी तो निश्चीती आप्रदेश का नाम रोशन होगा आदरनी कमलनाजी की सरकारी को प्रतिवा है हम उसको घर में नहीं बेटने देंगे दिल्ली तक बेजेंगे और दिल्ली से विजेश तक जाने की समता है उसमें तो वहां तक ये मत्वरे इसकी सरकार आप लोगो को बेटेंगे एसे ही लेटेस्ट खबरे पानी के लिए सब्सक्राइब बटन पर ख्लिक कर बेल आइकन को दबाए